Students, in this video we are going to discuss chapter 9 percentage and its applications. And uh, the first question of exercise 9.1 is the strength of a student in a school when increased by 9% become 1744. किसी स्कूल में बच्चों की संख्या में जब 9% की इंक्रीमेंट होती है तो वो 1744 बन जाती है। फाइंड द ओरिजिनल स्ट्रेंथ. आपको निकालनी की पहले वाली स्ट्रेंथ कितनी होगी। हियर आइए देखते हैं इसको कैसे करते हैं क्वेश्चंस को। यहाँ देखिए, लेट हम मान लें let the number of student in school be x. हमने मान लिया कि उस स्कूल में बच्चों की जो संख्या थी वो x थी। चूँकि वो 9% इंक्रीमेंट हुआ, अगर हम किसी भी केस में परसेंट की बात करते हैं, बाय द वे अगर हम x परसेंट की बात करते हैं तो उसको फ्रैक्शन के फॉर्म में हम x अपॉन हंड्रेड लिखते हैं। अगर हम y परसेंट की बात करते हैं तो इसको y अपॉन हंड्रेड लिखते हैं। और अगर हम 9% यहाँ पर दिया हुआ तो उसको हम 9 अपॉन हंड्रेड फ्रैक्शन में चेंज करके कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब आप चूँकि यहाँ पे 9% इंक्रीमेंट हुआ है तो वो होगा x nine percent of x, ये इतनी इंक्रीमेंट हुई है उनकी संख्या में। चूँकि x में हुआ है तो x प्लस इसको लिखते हैं नाइन परसेंट ऑफ x, ये हो गया टोटल इंक्रीमेंट। ये आ जाएगा x plus nine x upon hundred, ये फाइनली आ जाएगा one zero nine x upon hundred. और चूँकि यही संख्या दी हुई है कितनी हमको वन सेवन फोर फोर, तो यह according to question one zero nine x upon hundred equal to one seven four four, one zero nine x equal to one seven four four into hundred, x आ जाएगा one seven four four into hundred upon one zero nine. ये जब आप सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा x equal to sixteen hundred. इसका मतलब जो विद्यालय में संख्या थी बच्चों की पहले वो कितनी थी, सिक्सटीन हंड्रेड थी, लेकिन बाद में इंक्रीमेंट होने के बाद नाइन परसेंट इंक्रीमेंट हुआ तो वो वन सेवन फोर फोर बन गई। So your answer is sixteen hundred. Now student, next question is uh, if the enrollment uh, in a school increases from 2160 to 2268, किसी स्कूल में बच्चों की जो संख्या थी वो 2160 से two six two two six eight हो गई। मीन मीन्स उनके जो नाम थे, इनरोलमेंट इनरोलमेंट थे वो जो है बढ़ के टू टू सिक्स एट हो गए। What is the percent increase in enrolment, तो आपको बताना है कि कितने परसेंट की इंक्रीमेंट हुई है। सबसे पहले आपको चेक करना होगा कि यहाँ पे कितने बच्चों की संख्या बढ़ी हुई है। यहाँ पे हम निकालते हैं टोटल इंक्रीजमेंट, कितना इंक्रीज हुआ है। ये आ जाए कितना, टू टू सिक्स एट माइनस करेंगे टू वन सिक्स जीरो, इसको आप माइनस करो तो ये माइनस करना आपका वन जीरो एट। इसका मतलब वन जीरो एट संख्या में इन में इंक्रीमेंट हुआ है। कितने हुआ है, टू वन सिक्स जीरो, क्योंकि पहले टू वन सिक्स जीरो थी, बाद में वन जीरो एट इंक्रीमेंट होने के बाद वो टू टू सिक्स से एट बन गई। इसका मतलब ये हुआ कि वन जो टोटल परसेंटेज हुआ वो one zero eight upon two one six से जीरो इंटू हंड्रेड। आप इसको सॉल्व करते हो, सॉल्व करने पर आ गया फाइनली आपका फाइव परसेंट। सो जो पूरा इंक्रीमेंट हुआ है बच्चों के एनवायरनमेंट में कितना हुआ वो five percent.
In an election between A and B, A और बी के बीच कोई इलेक्शन होता है, A secured nine seven four zero votes, A को nine thousand seven hundred forty votes मिलते हैं and four eighty seven votes were declared invalid और फोर एटी सेवन वोट्स जो होते हैं वो इनवैलिड अमान्य घोषित किए जाते हैं, which are two percent of total votes, जो पूरे वोट्स के टू परसेंट होते हैं। What percent of votes were in favour of A and what percent of votes were in favour of B. आपको बताना है कि ए के फेवर में और बी के फेवर में कितने कितने परसेंट वोट्स पड़े। आइए मान लेते हैं, let the total number of vote, जो टोटल नंबर ऑफ वोट है वो हमने मान लिया कि एक्स है। अब चूंकि total number of vote x है और दो परसेंट इसका इनवैलिड हुआ है, it means two percent of x, two percent of x equal to invalid vote. जितने वोट इनवैलिड हुए हैं वो पूरे वोट के टू परसेंट के इक्वल हैं। इसका मतलब two percent of x is equal to four hundred eighty seven. चूँकि इतने वोट इनवैलिड हुए थे तो two percent of x equal to four hundred eighty seven. इसको आप सॉल्व करते हो, परसेंट को आप फ्रैक्शन में चेंज कन्वर्ट करोगे, टू अपॉन हंड्रेड करोगे into x equal to four hundred eighty seven. यहाँ से आप एक्स फाइंड करोगे तो four eighty seven into hundred upon two, ये कैसे करोगे फिफ्टी, और मल्टीप्लाई करने भी आएगा two four three five zero x. हमने एक्स क्या माना है, हमने एक्स माना है number of total votes. It means उस इलेक्शन में twenty four thousand three hundred fifty votes पूरे पूरे डाले गए। चूँकि ए को मिला था, ए ने गेट किया कितना nine seven four zero votes, A ने nine seven four zero votes find किया। It means जो उसका परसेंटेज हुआ वो कितना हुआ nine seven four zero upon total number of votes two four three five zero into hundred. इसका आप हंड्रेड जीरो कैंसिल होगा, ये सॉल्व फाइनली आपका आएगा ये forty percent. It means in forty percent vote find किया। चूँकि दो परसेंट वोट इनवैलिड हो चुके थे, इसका मतलब ये हुआ बचा हुआ जो वोट है कितने बचे हैं फिफ्टी एट परसेंट। पूरा हंड्रेड में अगर फोर्टी और हम टू निकाल देते हैं तो फिफ्टी एट परसेंट वोट बढ़ते हैं। इसका मतलब जो बी ने फाइंड किया, बी ने कितने वोट, बी ने fifty percent, fifty eight percent vote find किया। Now student next question is A earn ten percent more than B, A B से दस परसेंट ज़्यादा कमाता है। By how much percent is B earning less than A earning. आपको बताना है कि जो बी की अर्निंग है वो ए की अर्निंग से कितने परसेंट कम है। आइए देखते हैं, हम मान लेते हैं let the income of B, income of B, जो बी की इनकम है हमने उसको हंड्रेड मान लिया। चूंकि ए बी से टेन परसेंट अधिक कमाता है तो जो ए की इनकम होगी वो hundred plus ten percent of hundred, hundred तो कमाता ही है प्लस उसका टेन परसेंट और ज़्यादा, कितना आ जाएगा hundred plus ten into hundred upon hundred. Finally solve करने पर आएगा हंड्रेड एंड टेन। ये होगा ए का इनकम। और चूंकि हमें निकालना है कितना परसेंट जो है, how much percent is B earning less than A, it means जो अगर इसको हम परसेंट में कन्वर्ट करें तो कन्वर्टिंग परसेंट जो इसका आ जाएगा, कन्वर्टिंग परसेंटेज ये आ जाएगा फाइनली। जो पहले माइनस करते हैं hundred and ten minus hundred, total कितना इंक्रीमेंट हुआ, टेन का इंक्रीमेंट हुआ, तो कितना, कितने हुआ, कितने कम हुआ, वन हंड्रेड टेन पे हुआ, तो ten upon hundred and ten into hundred. Finally इसको सॉल्व करोगे आप, ये आएगा इलेवन अपॉन हंड्रेड और nine in whole one upon eleven percent.
Now student, next question is A saves 40 percent fourteen percent of his salary and B saves 22 percent of his salary. A अपनी कमाई का चौदह परसेंट हिस्सा या या अपनी तनख्वाह का चौदह परसेंट हिस्सा बचाता है और बी जो है बाईस परसेंट हिस्सा बचाता है। If both of them get same salary, यदि दोनों की सैलरी बराबर हो, and A saves rupees A one thousand eight hundred twenty और ए जो है अट्ठारह सौ बीस रुपये को सेविंग करता हो, find their salary and B saving. आपको निकालना है कि उन दोनों की सैलरी कितनी है और बी की सेविंग कितनी है। आइए मानते हैं, हमने मान लिया जो सेविंग ऑफ ए दिया है हमको, सेविंग ऑफ ए ये दिया है फोर्टीन परसेंट और चूंकि ये परसेंट में फोर्टीन परसेंट है और जो अमाउंट में दिया हुआ है वो दिया हुआ है one eight two zero rupees, तो इट मीन्स कहीं ना कहीं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कि फोर्टीन परसेंट की वैल्यू किसके इक्वल है, two one eight two zero के इक्वल है। हमें फाइंड करना कितने, कितने पे, हंड्रेड पे फाइंड करना है। इट मीन्स जो वन परसेंट की वैल्यू होगी वो one eight two zero upon fourteen होगी। इट मीन्स हंड्रेड परसेंट की जो वैल्यू होगी वो one eight two zero upon fourteen into hundred. Finally इसको आप सॉल्व करोगे दिया आएगा आपको थर्टीन थाउजेंड। इसका मतलब जो टोटल सैलरी हुआ, टोटल सैलरी, टोटल सैलरी कितनी हुई, थर्टीन थाउजेंड। नाउ बी की जो सेविंग है, बी की सेविंग है ट्वेंटी टू परसेंट, बी कमाता है ट्वेंटी टू परसेंट हिस्सा, मतलब मतलब कि थर्टीन थाउजेंड का पूरा पूरा ट्वेंटी टू परसेंट हिस्सा बी की सेविंग है। इट मीन्स हमें निकालना है twenty two percent of thirteen thousand और फाइनली ये आएगा twenty two upon hundred into thirteen thousand. इसको सॉल्व करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे two eight six zero. It means जो बी की सेविंग है वो two eight six zero rupees है और जो ए की सेविंग है वो one eight two zero rupees है।